साहिबान, महरबान, कदरदान क्या आप जीत और मेहनत करते हैं और आपको फल उस परिश्रम के अनुरूप नहीं मिलता क्या आप जानना चाहते हैं के आप गरीब क्यूं है क्या ये आपका भाग्य है या करमों का भाव क्या कर्म बड़ा है या भाग्य जानने के लिए आईए देखें कर्म या भाग्य का अंतिम भाग वहाँ अंधेरे में कुछ, कोई है, कुछ नज़र नहीं आ रहा हाँ अब कुछ नज़र आया अरे ये तो तीन कर्ण्याएं हैं इन में से एक कर्ण्या तो अती सुन्दर है और शायद किसी उच्छ घर आने से संबन्द रखती है राजकुमारी भी हो सकती है ये शेर की धार अरे ये शेर तो वहीं उसी और तालाब क्यों जा रहा है मुझे कुछ करना चाहिए क्या करूं मैं पिता जी पिता जी इस नुकीली लकडी से मैं शेर की आँख में निशाने लगाता हूँ इसकी इसकी एक आँख भेद देता हूँ हाँ ये ठीक रहेगा योवराज ने तो भाला भैंक कर शेर को धेर कर दिया पर आगे जो होगा वो भग्य है या कर्म बताओ ये तो कर्म ही है राजकुमार के पर मदारी जिग्यासा थोड़ी घटा कहानी को आगे तो बढ़ा जमूरे चल गाडी पर गेर लगा कहानी को आगे बढ़ा ओ के उस्तार बेटी हमार है हमार है बेटी बेटी कहा है शेर कहा है शेर इस नौजवान ने तो इस शेर की आँख बींद डाली बहुत खुब बहुत खुब बहादर नौजवान हम राजा गज सिंग है और ये राजे हमारा ही है अपने बारे में कुछ बताओ महराज मेरा नाम विक्रम सिंग है और मैं आपके पड़ोस के राजे से आया हूँ कितना तेज है इस युवक के मुख पर और कैसा शूर्वीर है हमारे पुद्री के लिए अगर कोई योग्यवर हो सकता है तो यही युवक हो सकता है युवक तुम्हारे परिवार में और कौन-कौन है महराज मैं और मेरे माता पिता ओ केवल माता पिता तो इस युवक का विवा नहीं हुआ भी तक युवक कहिए महराज हम तुम्हारे समक्ष एक प्रस्ताव रखना चाहते हैं महराज हम अपने पुत्री का विवा तुमसे करवाना चाहते हैं और हाँ तुम जैसे शूरवीर को अपने देश का राज्य भार देकर हम राजकारिय से मुत्ध होना चाहते हैं कहो क्या तुम्हें ये प्रस्ताव मन्या है किन्तु महराज आपने मेरे कुल आदी के बारे में तो पूछा ही नहीं युवक हम जाते और कुल की अपेक्षा कर्म को कहीं अधिक उच्च स्थान देते हैं तुमने नीश्वार्थी अपने प्रानों को खत्रे में डाल कर हमारी पुत्री की रक्षा की है एक वीर पूरिश का यही तो कर्म होता है महराज मैं आपके उच्च विचार सुनकर कृतक के हुआ मैं वास्तों मैं आपके पड़ोसी राजी के महराज का इकलोता पुत्र युवराज विक्रम सिंग हूँ युवराज विक्रम सिंग नहीं अब राजा विक्रम सिंग कहो राजा विक्रम सिंग तो तीनों ने एक एक दिन की कमाई तो कर ली अब आगे क्या करना है? मेरी सोच के अनुसार हमें अपने अपने प्रेश्णों का उत्तर तो मिल ही गया है अच्छा? तो फिर क्या निश्कर्ष निकाला तुमने? हमें भी तो बताओ हमारे अनुभव से ये साफ हो गया है कि भाग्य ही सबसे बल्वान है गर्म और जन्व समय का कोई महत नहीं वो कैसे? देखिए मैंने आधा दिन अथाप मेहनत की अपनिक शंपता से ज्यादा परिश्रम किया फिर भी मुझे एक ही रुपिया मिला जबकी सेट गोविंद दास जी ने सिर्फ एक घंटा मंडी में कुछ लोगों से बात करके ही सो रुपे कमा ली और युवराज आपने तो एक बास निशाने पर फेग कर ही एक राज्य पालिया इसलिए सुक्भरा जीवन जन्म के समय सितारों की दशा या कर्म पर निर्भण नहीं होता ये अप्रमानित हो चुका है नहीं, ये गलत है मेरा कारे भी आसान कहा था? मैं गेहूं का व्यापार तो करता नहीं हाँ कुछ पहचान अवश्य थी फिर भी मैंने बिना पैसो के गेहूं का व्यापार किया अच्छा गेहूं चुना फिर युक्ति लगाई और मैंने किसान से पैसे देने का वक्त लिया और फिर ठीक मुनाफे पर कुछी मिंटों में ग्राहक भी ढूंड निकाला अब सोचो अगर मैं वो ग्राहक ना ढूंड पाता तो क्या हाल होता मेरा बैं मैंने तो अपने कर्म का खाया है हाँ यो राज को अवश्य उनके भागे का मिला है अरे मेरा कारे तो सबसे कठिन था मैं अपनी जान पेड़ पड़ चड़कर बचा भी सकता था मगर मैं केवल एक नुकीली लकड़ी के सहारे शेर से भिड़ गया सोचो अगर मेरा शस्त्र शेर की आँख में ना लगता तो मैं इस समय जीवित ना होता और मेरा शस्त्र शेर की आँख इसलिए भेट पाया क्योंकि इसके पीछे मेरा कई वर्षों का भ्यास था इसलिए ये भाग्य नहीं था बल्कि मेरे कर्मों का फल था अरे ये तो हमारे सवाल का कोई निशकर्ष निकला ही नहीं सुनो कृष्णा अगर भाग्य तुम्हारे साथ ना होता तो तेज बरसात भी हो सकती थी किसी कारण से मंडी बंद भी हो सकती थी और हाँ ये भी हो सकता था कि मंडी में कामी ना होता हाँ महाराज आप ठीक है रही है मगर मैंने पाया तो सिर्फ एक रुपिया ही ना अच्छा रोज कितना पाते थे जी यही कोई आठा ने और इस बार एक रुपिया यानी दुगना अच्छा एक बार बताओ क्या तुम मजदूरी करके सेठ गोबिंद की तरह सो रुपिया कमा सकते थे जी नहीं महाराज एक सब्ता तो क्या एक माह में भी नहीं और अगर गोबिंद दास ने सो रुपिय के बजाए सिर्फ एक बोरी का व्यपार किया होता तो जी तो उन्होंने भी एक रुपिया ही कमाया होता अच्छा अब गोबिंद एक बात बताओ जे पूशे अगर ये दिन नई फसल के मंडी में भिखने के ना होते तो तुम क्या करते जे ये भी सोचने के बात है और अगर वो किसान फोरण पैसे पाने की जिद करता तो फिर एक बात और तुम ग्यहूं बेच कर बलकि यूँ कहो कि सारे मंडी का ग्यहूं भी बेच कर बिलकुल नहीं बिलकुल ठीक तो एक व्यक्ति जिस तरह के रोजगार में होता है उसी के अमुसार कमाई पाता है राजा विक्रम सिंग एक बात तो बताईए जी महराज अगर राजकुमारी की जगह यदि कोई गरीब लड़की होती तो क्या होता? तब भी आपको उतना ही करम करने पर क्या राजपाट मिलता? जब वो राजकुमारी ही ना होती तो राजपाट कैसे मिल पाता? तो अब करम की बात करें यदि लकड हारा उतनी मेहनत ना करता यदि सेट गोविन दास को उस दिन धन कमाने की लगन ना होती और उसने अपना पूरा दिमाग ना लगाया होता और यदि युवराज रात ही में उठकर जंगल को शिकार करने ना जाते तो कदाचित आप लोगों को अपने अपनी कमाई के दिन खाना भी नसीब ना होता अब सोचो भाग्य क्या है भाग्य ये है कि जब आप कोई कर्म करते हो कहीं जाते हो किसी से मिलते हो तो आपके आसपास की परिस्तितियां आपके आसपास के लोगों की परिस्तितियां और उन परिस्तितियों में आपका किया हुआ कर्म ही आपका भाग्य निर्धारित करता है जी अब वो परिस्थितियां अन्कूल हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती किन्तु भाग्य में कर्म ही प्रधान है आपको एक बात और बता दूं मेरे पुत्री की जान बचाने की कीमत नहीं है राजपार्ट यदि युवराज की जगह पर किसी और शूरवीर ने ये जोहर दिखाया होता तो उसे भी मैं ये राज्य भार सोब देता महराज आपने मेरे जीवन को एक नई दिशा दी है मैं समझ गया हूँ कि भाग्य कर्म और परिस्थितियों को मिला के बनता है और जीवन में परिस्थितियां तो भिन भिन होती है किन्तु भाग्य में कर्म ही प्रधान है साहिबान महरबान कदरदान जब जुड़े रहेंगे हमारे साथ तब बनेगी बात अगला कारिक्रम देखने के लिए इन में से किसी एक वीडियो पर हाथ लगाएं झाला कारिक्रम देखने के लोगाएं